रेस्पेक्टेड मेडम सुन्या गांधी जी, राहूल गांधी जी, रियंका गांधी जी और इस मंच पे बैटे हुए हमारे पार्टी के सभी नेतागण आज जो देश में चुनाओ के रिजल्ट आए है, यह मैं तो पहले कहूंगा, यह जो रिजल्ट है, जनता की रिजल्ट है और यह जनता की जीत है, और लोकतंतर की जीत है, हम पहले से यही कह रहे थे हैं, कि यह लड़ाई हमारी मोधी वर्सेस जनता है, लोग हैं तो आट्रावी लोकसभा के चुनाओ में हम विनम्रता से जन्मत को स्विकार करते हैं, इस बार जनता ने किसी एक दल को पूर्ण बहुमत नहीं दिया, खास कर सत्तादारी दल बाजपा ने एक व्यक्ति एक चेहरे के नाम पर वोट मांगा, अब ये स्पस्ट हो गया है, कि ये मैंडेट मोधी जी के खिलाब गया है, ये उनकी राजनाइतिक और नाइतिक हार है, जो व्यक्ति बार बार अपने नाम से ही हर जगे ओट मांगते थे, उनकी ये बहुत बड़ी हार है, और नाइतिक द्रस्टी से ये तो उनको बहुत बड़ा नुक्सान हुआ है, आप जानते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी और हमारे इंडिया गटबंदन से बहुत प्रतिकूल माहुल में चुनाओ लड़ा, सरकारी मशनरी ने कदम कदम पर अवरोध डाला, बैंक खाते सीज करने से लेकर तमाम नेताओं के खिलाब अभियान चलाया, फिर भी सुरू से आखिर तक कॉंग्रेस पार्टी का कैम्पेन सकारात्मक था, पॉजिटिव था, हमने महंगाई, बेरोजगारी, किसानों और मजदूरों की बधाली और समिदान संस्ताओं के अतुरूप्यों जैसे विश्वों को केंद्री मुद्दा बना कर हम जनता के सामने गए थे, इन मुद्दों पर बड़ी संख्या में, लोग हम से जुड़े, हमारा समर्तन किया, प्रदान मंत्री ने जिस तरह का कैम्पेन किया, वो इत्यास में लंबे समय तक याद रखा जाएगा, कॉंग्रेस के घोशना पत्र के बारे में, मोदी जी ने जो जूट फैलाया, जनता ने उसे समझ लिया, मैं इस मोके पर कहिना चाहूंगा, कि स्री राभूल गांधी जी की दोनों यात्राएं, भारत जोडो यात्रा और भारत जोडो न्याय यात्रा के दवरान, लाखो करडो लोकों को मिला, लोकों की समझाओं को सुनना, और आगे चलकर उन समझाओं का हल डूनना, हमारे कैम्पेन का आधार बना, हमने इसी को पांच नयाई और पच्चीस गारेंटी का नाम दिया और इसी के आधार पर हमने गारेंटी कार्ड बनाया हमारे कार्यकरता उसे लेकर घरगर पहुँचे और लोकों को संपर्क करे इसके अलावा जो एक महत्पून बात है वो भाजपा नेतरत की अहंकार की वज़े से हुई उन्होंने धीरे धीरे सारे समिधानिक संस्ताओं के उपर गैर कानूनी तरीके से कबजा करने की कोशिश की फिर इनका उप्योग विरोधी दल के खिलाब करने लगे जो दब गया उसे दबा के अपने तरफ लिया जो नहीं दबे उसकी पाटी को तोड़ दिया नहीं तो फिर जेल में डाल दिया लोकों को ये विश्वास हो गया था कि मोदी जी को एक मोका और मिला तो अगला हमला समिधान पर सीधा होगा और लोकतंतर पर होगा इसलिए लोकों को इसके प्रमान नए संसत सत्र के साथ ही दिखेंगे खुशी इस बात की है कि भाजपा इस सेडेंतर में अब सपल नहीं हो पाएगी मैं इस अवसर पर CPP, Chairperson, स्रीमती सुन्या गांधी जी हमारे लोकप्रियनिता रहूल गांधी जी, प्रियांका गांधी जी का विशेश महीं दन्यवाद करना चाहता हूँ और इनों ने दिन रात बराबरी से पूरे देश में कैमपेंग किया और हमें एक मजबूत स्थिती में पहुँचाने के लिए भारी मदद इनों ने की और मैं ये कहूंगा कि इनके वज़े से हमको बहुत बड़ा प्रोचसान देश में मिला और आज ये इस्तिती जो बनी है उनके वज़े से बनी और हमारे करडो कारिकरता जो है देश में उन्होंने भी अमारा साथ दिया इसलिए मैं बहुत बहुत उनको धन्यवाद देता हूँ आखिर मैं इंडिया गटबंदन के अपने सभी सातियों और सुबचिंतकों का धन्यवाद करता हूँ सभी एक साथ मिलकर एक स्वर में रहे सभी ने मिलकर परचार किया और एक दूसरे की मदद की हमारे हजारों लाखों कारिकरताओं ने अच्छे तालमेल के साथ काम किया आप सभी का धन्यवाद अभी हमारी लड़ाई अंजाम तक नहीं पहुंची है हम सब को आने वाले दिनों में इसी तरह लोगों के अधिकारों के लिए समीदान की रक्षा के लिए लोगतंतर के बचाओ के लिए देश की तरक्की के लिए सीमाओं पर सुरक्षा के लिए लड़ते रहना चाहेंगे हमें सुनिश्चित करना होगा कि संसद सुचारू रूप से चले विपक्ष के मुद्दों को प्रात्मिक्ता मिले संसत में उन पर भैस हो आने वाले दिन महत्पूर्ण होंगे हम आप से बात करेंगे जब कभी भी मोका मिले आप सभी को मेरा धन्यवाद और आपका साथ भी हमको रहा और हमने चुनाओ में भी जहां जहां हमको जितना हो सकता है वो साथ आपने दिया इसलिए आप सभी को भी मुझे धन्यवाद करता हूँ और सभी को नमस्कार शुक्रियाद खरगे जी मैं राहुल जी से गुजारिश करूँगा वो आपको संबोधित करें खरगे जी आपने बड़ी सही बात बोली जहां तक आप हमारी मदद कर सकते थे उसी लेवल तक मदद की देखिए ये चुनाव इंडिया गटबंदन और कॉंग्रिस पार्टी सिर्फ एक राजनेतिक दल के खिलाफ नहीं लड़ी थी ये चुनाव हम पीजेपी एक राजनेतिक दल हिंदुस्तान के institutions, हिंदुस्तान का जो पूरा governance का structure है intelligence agencies CBI, ED ये सब आधी judiciary इन सब के खिलाफ हम लड़े थे क्योंकि इन सब संस्ताओं को इन सब institutions को नरेंद्र मोदी जी ने और अमित शाजी ने capture करा धंकाया डराया प्रेस की तो मैं बात करता रहता हूँ आपको मतलब काफी बार कहा है कि आपका भी role रहना चाहिए और उस role को काफी लोगों ने किया काफी लोगों ने खुल के किया काफी लोगों ने छुप के किया और आपके emotions कहां थे हमें मालूम है लडाई समविधान को बचाने की थी constitution को बचाने की थी और मैं आपको सच बताऊं तो मेरे mind में था पहले से जब इन्हों ने हमारा bank account कैंसल किया जब चीफ मिनिस्टर्स को जेल में डाला पार्टियां तोड़ी मेरे mind में था कि हिंदूस्तान की जनता अपने समविधान के लिए एक साथ खड़ी होके लड़ जाएगी और ये सच साबित हुआ मुझे में भरोसा था और मैं हिंदूस्तान की जनता से इंडिया गड़बंदन के पार्टनर्स से कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब नेताओं और बबबर शेर कार्यकरताओं से दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ आपने सब्विधान को बचाने का पहला और सबसे बड़ा कदम ले लिया है कॉंग्रेस पार्टी कॉंग्रेस पार्टी ने इस चुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी के सब नेताओं ने दो तीन चीजें की सबसे पहले हमने इंडिया गड़बंदन के पार्टनर्स की रिस्पेक्ट की उनकी जो विशिस थी उनको हमने साथ लिया और आपने देखा होगा कि जहां भी गड़बंदन लड़ा हम एक होके लड़े दूसरी बात कॉंग्रेस पार्टी ने क्लैरिटी से हिंदुस्तान को एक निया विज़न दे दिया है प्रो पूर विज़न प्रो प्रोड़ट्शन विज़न हिंदुस्तान को इंडिया गड़बंदन ने साफ दे दिया है यह जो हमारा performance performance हुआ है, इंडिया गडबंधन का performance हुआ है, इसके पीछे constitution जो reservation पर BJP ने आकरमन किया, गरीबी, अदानी जी के आपने stocks तो देखे होंगे, देखें, देखें हैं उस stocks उनके, तो बड़ी interesting बात है, जनता अदानी जी को मोदी जी से directly correlate कर रही है, मोदी जी की हार होती है, stock market कहता है भई हम मोदी जी गए तो अदानी जी गए, मतलब direct relationship है, corruption की relationship है, और देख ने नरेंद्र मोदी जी को साफ कह दिया है, कि हम आपको नहीं चाहते हैं, and this is the main thing that this election has said, the country has unanimously and clearly stated, we do not want Mr. Narendra Modi and Mr. Amit Shah to be involved in the running of this country, we do not like the way they have run this country, we do not appreciate the way they have attacked the constitution, we do not appreciate the way they have run this country for the last 10 years, so that is a huge message to Mr. Narendra Modi, I'd like to thank everybody who has participated in this election, I am extremely proud of the people of India, I am extremely proud of the people who have resisted this onslaught on the constitution, और अंत में मैं आपको कह दूँ, कि इसको बचाने का काम हिंदूस्तान के सबसे गरीब लोगों होने किया है, सबसे गरीब लोगों ने किया है, मजदूरों ने किया है, किसानों ने किया है, गलेटों ने किया है, आदिवासियों ने किया है, पिछडों ने किया है, इन लोगों ने इस Constitution को बचाया है, इस Constitution, ये Constitution देश की अवाज है, बहुत सारे लोग ने इसको नहीं बचाया, छुप रहे गए थे, मगर हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोग, सबसे कमजोर लोग खड़े हो गए और उन्होंने इस Constitution का बचाया, मैं उनका धनेवाद करना चाहता हूँ, उनसे कहना चाहता हूँ, कि Congress Party आपके साथ खड़ी है, जो हमने आपको वा वाइदे आपके लिए पूरे करेंगे, जाती जनगरना, महलक्ष्मी, ये हमारे वाइदे हैं, धन्यवाद, शुक्रिया राउल जी, अभी तीन चाह सवाल सिर्फ हम लेंगे, एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, शान्त हो जाईए, प्लीज, शान्त हो जाईए, प्लीज, एक मिनिट शान्त हो जाईए एक मिनिट खर्गे जी और राहूल जी आपका चार पांच सवाल लेंगे संजीव हाँ जी एक मिनिट एक एक करके चिलाईएगा मत प्लीज चिलाईएगा मत एक मिनिट अवाँ जीएगा ऑटार्णस काईट थिए एक मिनिट यहाँ जीएग एक मिनिट ईयुष्ट मजिए लोगे मिनिट डिए ओड़ जीएग आफ एक मिनिट फिल्सित वाइस थैन जाईएगा अविए फ्ट्डेब के लिएमिन ओट पिल्यूद, वेविट झाइड ब We are going to have a meeting with our partners, the India Alliance partners. I believe that meeting is tomorrow and these questions will be raised there and they will be answered there. We respect our Alliance partners and we are not going to make statements in the press without asking them their opinion. Yes, sir. We are going to have a meeting with India. We will have a meeting with India. We will have a meeting with our Alliance. It is a very fine line. Whatever we will have to decide with India, we will have action. Sir, Mr. Khargese had asked you to ask yourself, You should decide to make this decision. You should have made this decision, and you should have made this decision by the NDA and the NDA. You should have made this decision from the NDA. देखिए, अभी राहूल गांदी जी ने आपके सामने स्पस्ट किया, जब तक हम अपने अलाइंस पार्टनर से बात नहीं करेंगे, और जो नए पार्टनर हमको जुड़ने वाले हैं, उनसे भी किस तरीके से हम बात करके अपने को मिजॉर्टी बना सकते हैं, वो देखेंग विपक्ष में बैठने के लिए, या सरकार बनाने की कोशिश करने के लिए, और आप दोनों सेटों से जीते हैं, बधाई, आप कौन सी सीट्व रखने वाले, नहीं, दोनों सीटों से जीता हूँ और राइबरेली और वाइनार के जो वोटर्स हैं, उनका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ, अब डिसाइड करना है कौन सी सीट पे मैं रहूंगा, थोड़ा पूछूंगा और फिर डिसाइड करूंगा, दोनों सीटों में तो नहीं रह सकता हूँ, बट अभी डिसाइड नहीं किया है। 2009 में, 2009 में हाँ, 2009 में तो क्या बात करना हूँ, 2009 में दोबारा जब वहुमत मिला था, तब एक रही थी कि आप विपक्ष की पॉलिटिक्स करके पार्टी को मजबूत करें। अब मैं पूछ रहा हूँ, अब आपसे पूछ रहा हूँ, दो चीज़े, दो चीज़े, दो चीज़े, यह जो मेंडेट मिला है। आप और पार्टी मजबूत करना चाहते हैं या सरकार बना चाहते हैं, आप चाहते क्या हैं। होगी और उस मीटिंग में हम यह जो सवाल है, इसको डिसाइड करेंगे। तो सच मुच में इस सवाल का जवाब आज हमारे पास है नहीं, कल होगा। अमेठी में आपके लिए कहा गया कि राहूल गांदी ने अपने पीए को चनौ लडा दिया, अब उन्हीं किशोरी लाल शर्मा जी जो हैं। चालेस साल से अमेठी में कॉंग्रेस पार्टी के लिए काम कर रहे हैं। और उनका अमेठी की जनता के साथ रिष्टा है। शायद BGAP के लोगों ये बात समझ नहीं आई थी। कि किशोरी लाल शर्मा जी अमेठी से बहुत क्लोसली कनेक्टिड वियकती हैं। और इसलिए उनकी जीत निश्चित थी। और मैं उनको कंग्रेचुलेट करना चाहता हूं कि अच्छी तरह वो जीते हैं। और उनको बारे में ये कहना कि वो पीए हैं, स्टनों हैं ये बिलकुल गलत हैं। ये उफिंसिव हैं ये नहीं कहना चाहिए। राहुल जी मैं मोहित हूँ न्यूज नेशन से। आपने एक बात बोली जो मैं इसके जवाब देना चाहता हूं। देखिए। यूपी की जनता से मैं कहना चाहता हूं। आपसे ज़ादा पुलिटिकल विजडम। मतलब आपने कमाल करके दिखा दिया। यूपी के जनता ने। कमाल करके दिखा दिया। नहीं ने बहुत सारे स्टेट्स ने कमाल करके दिखाया। मगर यूपी ने। हिंदुस्दान की राजनेती समझ कर। कॉंस्टिटूशन पर खत्रा समझ कर। उत्तर प्रदेश ने Constitution की रक्षा की है और मैं सब स्टेट्स का धन्यवाद करना चाहता हूँ मगर उत्तर प्रदेश को मैं special कहना चाहता हूँ आपने Congress Party का India गड़बंदन का समर्थन किया बहुत बहुत धन्यवाद राहुल जी राहुल जी प्रियंका गांधी का भी काम है तो यहाँ पीछे चुपी होई है राहुल जी शुक्रिया साथियों शुक्रिया हो गया राहुल जी राहुल जी